इस वीडियो मैं आप से बात करूंगा वैरियेबल के बारे में और किस तरीके से वैरियेबल यूज करते हैं और उसको प्रिंट कैसे करते हैं तो इन सारी चीजों के बारे में इस टुटोरियल में बात करने वाला हूँ इंस्टाग्राम का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, जॉइन कर लें, और कम्प्लीट आप वहाँ पे इंस्टाग्राम पे आप सारी चीज़े सीख पाएंगे, मतलब बहुत सारे अपडेट ले पाएंगे, मेरे से बात कर पाएंगे यहाँ पे मैं एक python file बना लेता हूँ, और file का नाम देता हूँ, variable file, okay, variable tutorial, okay, मैं tutorial देता हूँ, and enter कर देता हूँ, so variable tutorial.py करके file बन गई, अब इसको कैसे यूज़ करना मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, so simple यहाँ पे मैंने क्या किया, पहले program को अपडेट कर दू, defender के साथ, and then द is a container, container होता है, कैसे यह काम करता है, सारी चीज़े मैं यहाँ पे बात करूँगा, so container यह है, तो कैसे काम करता है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, like अगर, मैं यहाँ पे कुछ variables type कर दू, like where, where, where one, मैं यहाँ पे where one, your is equal to, मैं यहाँ पे double quotes के लिख देता हूँ, info, texas, and where to, where to is equal to, quotes के लिख देता हूँ, complete python tutorial, okay, इस तरीके से, अब मैं, यह तो simple हमारे एक string value है, यह string है, क्या है, कैसे है, हम python से खुद ही पूछेंगे, और वो खुद बताएगा मुझे, and मैं यहाँ पे variable एक और देता हूँ, 10 करके, 3, and एक और variable मैं 4 लिखता हूँ, जिसकी value मैं देता हूँ, 100.3, and ऐसे ही मैं एक और variable देता हूँ, variable 5, जो भी यहाँ पे आप देना चाहिए, उन सारे variables को दे सकते हैं, और यहाँ पे मैं कोई भी एक variable दे सकता हूँ, ऐसे अभी तो इस सारी चीज़े हो गए, चलो, अब इसका use कैसे करना है, गाइस अगर मैं यहाँ पे print करता हूँ, print करूँ मैं, और is equal to दूँ, और, sorry, is equal to नहीं होगा, print, and इसको मैं print करता हूँ, where 1 को, and कैसे print करना है, देखें, यहाँ पे run पे गया मैं, और यहाँ पे run किया, और run करने के लिए पूछेगा, किसको run करना है, तो मैंने variable को लिया, तो यह बता दिया, कि variable 1 में क्या रखा हुआ है, info Texas, मत्तब कि यह container है, variable 1, और इसके अंदर जो भी रखा हुआ है, उस चीज को print करके दिखा देगा, कि इसके अंदर यह चीज रखी हुई है, सो इस तरीके से, अब ऐसे ही हम लोग अगर यहाँ पर print करते हैं, variable 2 को, सो यह 2 को यहाँ पर दिखा देगा, कि 2 के अंदर क्या है, तो YouTube चैनल और यह सारी चीज दिखा देगा, ऐसे एगर हम 3 को print करते हैं, तो यह 3 के बारे में यहाँ इनफोर्मेशन दे देता है, यह सारी करूँ, सो यहाँ पर एक error आ गई, क्योंकि variable 3 and variable 2, यहाँ पर देखे प्रिंट नहीं होगा, क्योंकि 3 हमारा क्या है, 10 है, और variable 2 हमारा क्या है, यहाँ पर एक अलग value है, मतलब कि अगर आप इसको add करेंगे, सो variable 3 तो ठीक है, variable 2 को कैसे, यह मतलब कि किसी भी numerical value को character के साथ य अगर यही चीज़ यहाँ पर मैं 3 add करूँ, 3 लिख दूँ, and then इसको print करूँ, सो यह जरूर print करके देगा, कि 10, sorry, 100 plus, sorry, 100 plus 10 कितना होगा, तो यह देखें, यहाँ पर 20 print करके दे रहा, अब इसने कैसे calculate किया, यह सारी चीज़े, अगर मैं थोड़ा सा 33 यहाँ पर किया, sorry, 33 3 हो गया, अगर मैं 3, 4 करता हूँ, यह 4, 3 करता हूँ, वही मैं कह रहा था कैसे, तो 110.3 इसने print करके दिया, आप देख रहे हैं कि दो same, अगर numerical value को आप variable के साथ print करते हैं, तो यह print करके जरूर दे देता है, अब गईज रही बात यहाँ पे कि कैसे हम दो, इस value को कैसे print करे करेंगे दोनों value को, अगर मैं यहाँ पे 1 & 2 को print करूँ, तो जाहर से बात यह print करेगा, क्योंकि दोनों हमारे क्या है, character है, और दोनों को एक साथ यह add कर देगा, चले देखते हैं, तो अब देखें, यहाँ पे इसने print करके दे दिया, info taxes, और यहाँ पे channel, youtube channel, subscribe and learn complete python tutorial, आप थोड़ा सा string float and integer value पे काम कर लेते हैं, तो string value हमारा यह है, और यह हमारा क्या integer value है, और यह हमारा क्या है, float है, तो कैसे यह काम करता है, चलिए देखते हैं, यह खुद बताएगा हमें, print मैं करता हूँ, और मैं bracket के अंदर लिखता हूँ, मैंने यहाँ पे लिख दिया, जो अब हमें, print मैंने यहाँ पे किया, मैं क्या कर रहा हूँ, देखो आप यहाँ पे ध्यान से समझेगा, मैंने यहाँ पे लिखा type, ओके, type लिखने के बाद मैं यहाँ पे एक बार और bracket open करता हूँ, और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ, where, one, one को मैं देता हूँ, one लिखन one है, यह string value है, है न, and यह string value होती, क्योंकि यह character में है, अब यहाँ पे 3 को मैं print करूँ, like simple, मैं यहाँ पे 3 ले लूँ, 3, तो 3 में भी यह क्या दिखाएगा, कि यह int, मतलब integer value है, अगर मैं यहाँ पे 4 कर देता हूँ, 4, जो की हमारा एक float है, तो देखते हैं, यह print करता है क अब देख सकते हैं, class float में आ गया यह, तो इस तरीके से यह काम करता है, अब यहाँ पे complete आपको define हो गया कि कैसे यह चीज़े काम करती है, error कैसे हम लोगों का होता है, और कैसे हमारा particular एक variable कैसे container काम करता है, सारी चीज़े हो गए, ऐसे ही आप बड़ा container मनलब की कि किसी भी variable के अंदर, आप चाहते हैं, उतना बड़ा सा print आप नहीं करना चाहते हो, बहुत बड़ी value है, काफी बड़ा पैसेज आपका लिखा हुआ है, काफी बड़ी numerical value लिखकी हो है, तो उसको आप variable यह where one के अंदर पूरी की पूरी कहानी लिखकर क्या कर सकते हैं, simple print करना है, और उसका result लेना है, तो यहाँ पे आप कर सकते हैं, इस तरीके सब आपको clear होगे कि container क्यों use करते हैं, container समझे के एक box है, जिसके अंदर हम लोग बहुत सारा material रख देते हैं, और जब भी हमें उन सारे material का नाम नहीं पता होता हो, bag जैसे कि एक simple सा आपका घर है, अब घर के अं container का वो सारा data print होके आजाएगा, तो इस तरीके से यह काम करता है, so I hope guys आपको यह पता हो गया होगा कि कैसे हमारा variable या container काम करता है, string, float, and teaser value कैसे print करते हैं, so मिलते हैं, next video में वीडियो, अच्छी लगी हो तो like करें, subscribe करें, share करें, thank you झाल